Morning all of you. आज हम लोग देखेंगे फंक्शन ऑफ tubules. हम लोग Exceratory system में अभी तक पढ़ते कंटिन्यू आ रहे हैं कि Exceratory system हमारे बॉडी को ऐसा फंक्शन है जो, जो भी नाइट्रोजनस बेस्ड प्रोडक्ट हमारे शरीर में है, हमारे बॉडी में जो बनता है, उसको ये by the help of kidney, by the help of nephron, by the help of nephron, जितने भी nephron का पार्ट है, ट्यूबुलर पार्ट, वो चाहे पीसीटी हो, चाहे डीसीटी हो, हेनले ऑफ लूप हो, चाहे कलेक्टिंग डक्ट हो, इसके थ्रू ये क्या करता है, हमारे बॉडी से निकालने की कोशिश करता है। इसीलिए हम लोग आज इसको देखेंगे कि हमारा जो ट्यूबुलर का फंक्शन है वो क्या है। पिछले क्लास में हम लोग ये भी देखे थे कि हमारा जो ट्यूब का पार्ट है वो क्या करता है, किसके लिए वो परमिएबल होता है, कौन सा सबस्टांस है जिसको वो मेंटेन करता है। <clears throat> क्योंकि आप जानते हैं कि हमारा जो किडनी है ये पीएच भी बैलेंस करता है, जो कि आप पिछले क्लास में बताए, आज पूरा डिटेल बताएंगे उसका। क्योंकि हमारे जो फ्लूइड है उसका पीएच भी मेंटेन करने का ये काम करता है। क्योंकि आप जानते हैं हमारे शरीर में पीएच का बैलेंस करने का काम भी हमारे ब्लड ही करता है। साथ ही साथ आप पीएच हमारे बॉडी में लंग्स में भी पाए जाने वाले ऑक्सीजन CO2 के वजह से भी इम्बैलेंस होता है। क्योंकि हम पिछले क्लास में हम लोग पढ़े रिस्पिरेटरी सिस्टम में कि CO2 हमारे बॉडी को एक पीएच बैलेंस करने का काम भी करता है। उसी तरह से हमारा ट्यूबुलर पार्ट भी पीएच को बैलेंस करने का काम करता है। वो हमारे बॉडी में बहुत सारे केमिकल ऐसा है जिसको कि सिक्रीशन करवा के, एब्जॉर्प्शन करवा के क्या करता है कि पीएच को बैलेंस करता है। उसमें से क्योंकि अगर वो पीएच बैलेंस नहीं रहेगा तो आप जानते हैं हमारे शरीर में जितने भी पार्ट हैं, इसका पूरे डिटेल आप मेडिकल के फर्स्ट टू फाइनल ईयर में पढ़िएगा कि जितने भी फ्लूइड हमारे बॉडी के हैं, चाहे वो पेरिटोनियल फ्लूइड हो, चाहे वो लंग्स का फ्लूइड हो जिसको प्लूरल फ्लूइड बोलते हैं, चाहे वो सीएसएफ फ्लूइड हो, चाहे वो कार्डियक फ्लूइड हो, सारे का एक, एक कंसंट्रेशन रहता है। उस कंसंट्रेशन पे भी वो वर्क करता है। आइदर कंसंट्रेशन एल्कलाइन मीडियम हो, आइदर कंसंट्रेशन एसिडिक मीडियम हो, आइदर कंसंट्रेशन वो बेसिक मीडियम हो, लेकिन किसी न किसी मीडियम में रहता ही है। अगर वो फ्लूइड उस मीडियम में अगर उसका कंसंट्रेशन H प्लस आयन के रूप में बढ़े, या तो आपका ओ एच माइनस के रूप में बढ़े, एच प्लस के रूप में बढ़े, वो दोनों कारण से उस फ्लूइड का नेचर, उस फ्लूइड का कंसंट्रेशन, उस फ्लूइड का फंक्शन, उस फ्लूइड का वर्किंग सारा में इम्बैलेंस हो सकता है। क्योंकि आपको मैं बता दिया कि हर एक ऑर्गन के, हर एक ऑर्गन में जो उसका फ्लूइड है उसका नेचर होता है। अगर वो नेचर किसी कारण से गड़बड़ाता है तो उस ऑर्गन का फंक्शनिंग में डिसबैलेंस आता है। तो चलिए हम आज हम लोग देखेंगे कि फंक्शन ऑफ द tubules. सबसे पहले हम लोग पीसीटी में देखते हैं। तो पीसीटी का जो फंक्शन है उसमें से PCT maintain pH ionic balance of the body fluid. अभी आपको बताएँ कि जिस तरह से हमारे बॉडी में ब्लड जो है पीएच को एक रेगुलेशन करने का काम, एक रेगुलेट करने का काम करता है, उसमें से हमारा पीसीटी भी आता है जो कि पीएच आयोनिक ऑफ बैलेंस करने का काम बॉडी फ्लूइड को करता है। किसके? By secretion of H plus ion, ammonia K plus ion के थ्रू। क्योंकि आप जानते हैं कि अगर H प्लस आयन का सिक्रीशन अत्यधिक हो जाता है, अगर उसका हमारे ब्लड के अंदर में उसका लेवल ज़्यादा हो जाता है तो हमारा ब्लड एसिडिक नेचर का हो जाएगा। और आपको पता है कि अत्यधिक एसिडिक नेचर होना ही, होना भी हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकता है। और वैसे कंडीशन में बहुत सारे केमिकल का जो हमारा एक सिस्टम है हमारे बॉडी में वो मेंटेन नहीं कर सकता है। इसीलिए किसी किसी कंडीशन में ऐसा होता है जहाँ पे एसिडिटी का कंडीशन डेवलप करता है तो हमारा PCT by secretion H plus ion ammonia K plus ion को सिक्रीशन करके हमारे बॉडी को पीएच को बैलेंस करता है। आय, आय, उस कंडीशन में आइदर वो एसिडिक हो आइदर वो बेसिक हो। By the absorption of S C O three, तो क्या करता है कि जैसे आपको हम बताएँ कि मेंटेन पीएच किसके द्वारा, ionic balance by the body fluid, किसके माध्यम से, H plus ammonia K plus. उसके बाद में क्या देखते हैं हम लोग कि आप absorption of the S C O three, ये क्या करवाता है, एब्जॉर्प्शन करवाता है एस सी ओ थ्री का। आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको हम बताए हैं कि एच प्लस आयन देखिए क्या है, by secretion of H plus ion साथ में अमोनिया। उसके बाद में क्या करता है कि जब हम एब्जॉर्प्शन करने का काम करता है एस सी ओ थ्री को करता है एब्जॉर्ब। तो ई पी सी टी में आपको देखिए आयनिक बैलेंस के लिए सोडियम है, क्लोरीन माइनस है। अगर पीएच बैलेंस करना है तो एच प्लस अमोनिया और एस सी ओ थ्री को करता है। तो इसके थ्रू इसलिए मैंने बताया कि पीसीटी का फंक्शन में क्या करता है आखिर में। तो पीसीटी का फंक्शन में क्या करता है, maintain pH, ionic balance of the body fluid. Second में क्या है, by secretion of H plus ammonia K plus. तीसरा क्या है, by absorption of S C O three, S O three को एब्जॉर्ब करवाएगा ये, तब हो सकता है। इसलिए तीन कंडीशन इसमें लाइन ही आपका ncert का लिखा हुआ है कि पीसीटी जो है वो क्या करता है। तो पीसीटी पहला काम करता है कि पीएच को बैलेंस करता है by the help of ion balancing of the body fluid. क्या करता है, तो सिक्रीशन ऑफ एच प्लस करवाता है, अमोनिया करवाता है, के प्लस करवाता है। और एब्जॉर्प्शन किसका करवाता है, एस सी ओ थ्री का करवाता है। तो सिक्रीशन होगा और एस, और अगर वो एब्जॉर्प्शन करेगा, ये दोनों कंडीशन में पीएच क्या होगा, बैलेंस होगा। इसलिए आप देखोगे पीसीटी में हम ये भी बताए थे जब एब्जॉर्प्शन इसका पढ़ा रहे थे, तो सबसे ज़्यादा जो हमारा सेवेंटी परसेंट एब्जॉर्प्शन जो होता है, इवन कि सेवेंटी प्लस का भी एब्जॉर्प्शन होता है वो पीसीटी के ही द्वारा होता है। इसलिए पीसीटी का बहुत ही बड़ा रोल होता है हमारे nephron के अंदर में। आप यहाँ भी देख रहे होंगे कि पी पी आपका पीएच को भी बैलेंस हमारा पीसीटी ही करता है। हमारा बॉडी फ्लूइड को जो हमारा एक पीएच को मेंटेन करने का काम करता है वो पीसीटी ही करता है। अब हेनले ऑफ लूप में हम क्या देखेंगे, तो आप देखेंगे कि यहाँ सोडियम है, एच टू ओ है, और एब्जॉर्प्शन करवाता है एस सी ओ थ्री। जिस तरह से आप पीसीटी को देखे होंगे वो S C O, S C O three भी करवाता है। साथ में पहला है सोडियम है, एच टू ओ है, बाय एब्जॉर्प्शन करवाता है। जिस तरह से ये एब्जॉर्ब करता है उसी तरह से पीसी लूप ऑफ हेनले भी करता है। ये भी सिक्रीशन करता है हाइड्रोजन को, के प्लस को, एन एच थ्री को। साथ में क्या है, मेंटेनेंस सोडियम पोटासियम, ये भी मेंटेनेंस करता है हमारा सोडियम और पोटासियम को। जिस तरह से आप देख रहे होंगे कि हमारा सोडियम और पोटासियम को हमारा जो लूप ऑफ हेनले है वो भी मेंटेन करता है। और साथ साथ में हम लोग ये भी देखें कि हमारा जो पीसीटी है वो सिक्रीशन क्या करता है, H plus ion, ammonia plus K plus. तो इस तरह से हमारा जो एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस है, जो हमारा फंक्शन देख रहे हैं आप पीसीटी का, वो पीसीटी का फंक्शन जो है आप आयोनिक बैलेंस के रूप में देख रहे हैं, लूप ऑफ हेनले का भी आयोनिक बैलेंस के रूप में देख रहे हैं। साथ ही साथ इसमें जो हमारा क्या सिक्रीशन कर रहा है, क्या एब्जॉर्प्शन कर रहा है, क्या मेंटेनेंस करता है, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर लूप ऑफ हेनले नहीं होता तो हमारे बॉडी के अंदर में आप कितने वाइटल फ्लूइड सोडियम है, कितने वाइटल फ्लूइड पोटेशियम है। अगर ये वाइटल फ्लूइड सोडियम पोटेशियम आगे नर्वस सिस्टम में बताएंगे, आपके बॉडी हमारे ह्यूमन बीइंग के अंदर में अगर ये सोडियम और पोटेशियम का एक रेशियो है extra cellular fluid intracellular fluid में, अगर ये मेंटेन नहीं रहेगा, हमारा कोई भी नर्वस सिस्टम किसी प्रकार का नर्व न्यूरॉन्स हमारा एक डिपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन आगे पढ़ाएंगे मेम्ब्रेन का होता है, ये नहीं होगा। जिस तरह से आप हमारे बॉडी के अंदर में पीएच बैलेंस करता है, साथ ही साथ सोडियम पोटासियम को बैलेंस करने का हम लूप ऑफ हेनले करता है। अगर ये सोडियम पोटासियम बैलेंस नहीं होगा तो हमारे बॉडी में नर्व का प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होगा। इसलिए हमारा loop of Henle maintain the sodium potassium करता है और सिक्रीशन की एच के प्लस अमोनिया करता है, साथ ही एब्जॉर्प्शन करवाने का काम जो ये करता है वो करता है। लेकिन लूप ऑफ हेनले का एक बहुत बड़ा फंक्शन है जो सोडियम पोटासियम का है। आप जब हमको counter current mechanism बताएंगे तो उसमें बताएंगे किस तरह से हमारा इसका बैलेंस होता है, जो हमारा nephron का फ्लूइड है, एक्स्ट्रा फ्लूइड इंट्रा फ्लूइड किस तरह से होता है, ये पूरा हम डिटेल बताएंगे आपको counter current mechanism में। बस यहाँ पे हम बता दिए कि किस तरह से उसका, किस तरह से हमारा लूप ऑफ हेनले पीसीटी हमारा मेंटेन करेगा। धन्यवाद।